Hello friends, what's up, how are you, all good, I hope so. तो दोस्तों, आज 2021 का अंतिम दिन है। कल से हमारा एक नया साल शुरू हो जाएगा 2022। मेरी भगवान से यही प्रार्थना है कि आप सबकी सभी इच्छाएँ पूरी हों और आप अपने लक्ष्य को पाने के लिए सकारात्मक प्रयास करें। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो के का टॉपिक है होम साइंस और होम साइंस के आने वाली परीक्षाएँ जैसे L T, T G T, P G T, इन सब के लिए मैंने 25 क्वेश्चन लिए हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न एक है, दो वक्र रेखाओं के संयोजन से बनता है। ऑप्शन है वृत्त, त्रिभुज, आयत, वर्ग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वृत्त। क्वेश्चन नंबर टू, स्थान से अभिप्राय है आकर्षक सतह, रेखाओं का सुंदर सामंजस्य, रिक्त स्थान, प्रकाश के साथ छाया का सामंजस्य। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन और आंसर हो जाएगा रिक्त स्थान। क्वेश्चन नंबर तीन, किसी भी सज्जा में प्रकाश उपयोगी नहीं हो सकता है। सज्जा में सौंदर्यवर्धन करना, सज्जा की उपयोगिता बढ़ाना, रिक्त स्थान बढ़ाना, मनोभावों को परिवर्तित करना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रिक्त स्थान बढ़ाना। कहने का तात्पर्य ये है कि किसी भी वस्तु का जब सजावट होती है तो उसमें प्रकाश कैसे उपयोगी नहीं होगा, तो प्रकाश जो है वो रिक्त स्थान नहीं बढ़ा सकता है। यहाँ पे कहने का मतलब ये है। क्वेश्चन नंबर चार है, घर के स्वरूप को कला के विभिन्न सिद्धांतों का प्रयोग करके व्यवस्थित रूप देना गृह व्यवस्था है, यह कथन है। डॉक्टर विद्यावती मलैया, निकिल और डॉर्सी, ग्रास और क्रैंडल, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा option A, doctor Vidyavati Malaiya. Question number पाँच है, कला के सिद्धांत हैं आकार, रेखा, बनावट। ऑप्शन नंबर टू है नमूना, सुंदरता। ऑप्शन नंबर तीन है स्थान व रंग। ऑप्शन नंबर चार है अनुपात, दबाव, संतुलन और लय। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अनुपात, दबाव, संतुलन और लय।
क्वेश्चन नंबर छः है, कला की सजावट का सबसे अच्छा सिद्धांत है। अनुरूपता, अनुपात, संतुलन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अनुरूपता। क्वेश्चन नंबर सात, खड़ी रेखा किसका में किसका आभास होता है? खड़ी रेखा से किसका आभास होता है? यहाँ पे उसे नहीं रहेगा दोस्तों, से रहेगा। खड़ी रेखा से किसका आभास होता है? तो इसका ऑप्शन है ऊंचाई, सीधा, शांति, बल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऊंचाई। क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रकाश मानव मन में डैश डैश का जागरण करता है। उत्साह, उदासी, विषमता, सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो प्रकाश है, प्रकाश से हमको क्या मिलता है? प्रकाश से अगर हम उदास होते हैं तो उसमें हमको प्रकाश में अगर जैसे हम उदास रहते हैं तो कहीं घूमने फिरने चले जाते हैं तो हमको अच्छा लगता है, तो ये तो होगा नहीं। विषमता भी नहीं होगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्साह। क्वेश्चन नंबर नौ, सौंदर्य के दार्शनिक पक्ष को डैश डैश कहते हैं। पुरातत्व, सौंदर्य शास्त्र, दबाव, संतुलन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सौंदर्य का जो दार्शनिक पक्ष है उसको कहते हैं सौंदर्य शास्त्र। क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। प्रकृति और डैश डैश दोनों में लय का महत्वपूर्ण स्थान है। ऑप्शन है कला, समाज, रेखा, संस्करण। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, कला। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वस्तु का सौंदर्य उसके डिजाइन, आकार, रूप, रंग, उसकी बनावट, दूरी और प्रकाश पर निर्भर है को कहा जा सकता है। ऑप्शन है कला की संरचना, कला को संरक्षित करने के उपायों में शामिल, कला के तत्व, ये सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कला के तत्व। क्वेश्चन नंबर बारह, सामान्य रूप से घर की सजावट में शामिल होने वाले वर्गों में निम्न वर्ग को इसके वर्गों में शामिल किया जा सकता है।
ऑप्शन है चित्र, कलाकृतियाँ, पुस्तक, विद्युत प्रकाश, ये सभी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर तेरह, कला के कितने सिद्धांत हैं? ऑप्शन है पाँच, चार, तीन, दो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पाँच। कला के पाँच सिद्धांत हैं और पाँचों के नाम है, पहला है अनुरूपता, दूसरा है संतुलन, तीसरा है अनुपात, चौथा है लय और पांचवा है दबाव। क्वेश्चन नंबर चौदह है, नमूने कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन है चार, पाँच, छः, सात। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, छः प्रकार के। छह प्रकार में कौन कौन से हैं देख लेते हैं। प्राकृतिक नमूना, ज्यामितीय नमूना, सूक्ष्म नमूना, मिश्रित नमूना, रचनात्मक नमूना और सजावटी नमूना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किसी वस्तु को छूने से उनकी सतह के लिए जो आभास होता है वह क्या कहलाता है? तो ऑप्शन है इनके रंग, नमूना, पोत और प्रकाश। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब पोत क्या होता है देख लीजिए एक बार ध्यान से थोड़ा सुन लीजिएगा। कह रहे हैं किसी वस्तु को जब हम छूते हैं तो उसकी जो बनावट होती है, बनावट का हमको आभास कैसा होता है कि वह चिकना है, खुरदुरा है, चमकीला है, नुकीला है, खुरदुरा है, कड़ा है, स्पंजी है। तो ये जो चीज़ होती है इसी को पोत कहते हैं, जिसको इंग्लिश में कहते हैं टेक्सचर। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, सुंदरता वह तत्व है जो इंद्रियों को आनंदित करता है तथा आत्मा को उच्च अनुभूति देता है। किसकी परिभाषा है? ऑप्शन है पहला सुंदर राज की, दूसरा है विद्यावती मलैया की, तीसरा है निकिल और डॉर्सी की, चौथा है ग्रास और क्रैंडल की। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सुंदर राज की परिभाषा। यहाँ पे देखिए आप कैसे याद कर सकते हैं। यहाँ पे दिया है सुंदरता का तत्व और यहाँ पे यहाँ पे भी सुंदर, यहाँ पे भी सुंदर, तो आप इसको ऐसे याद कर लीजिएगा, सुंदरता और सुंदर राज।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, गृह विज्ञान का प्रमुख तत्व है भोजन तथा पाकशास्त्र का ज्ञान, गृह व्यवस्था करना, शिशु पालन, शरीर की, शरीर विज्ञान की शिक्षा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, गृह व्यवस्था करना। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, गृह विज्ञान की प्रकृति है। गृह विज्ञान की प्रकृति कैसी है? ऑप्शन दिया है कला, विज्ञान, कला और विज्ञान दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कला और विज्ञान दोनों। मतलब गृह विज्ञान कला भी है और विज्ञान भी है, इसीलिए इसकी प्रकृति अगर पूछा जाता है तो हम आंसर देते हैं कला और विज्ञान दोनों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, गृह विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य है। ऑप्शन है गृहस्थ जीवन को अधिक उत्तम बनाना, घर की सफाई करना, गृह व्यवस्था का निपुण संचालन, भोजन बनाने का ज्ञान। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, गृह गृहस्थ जीवन को अधिक उत्तम बनाना। यही गृह विज्ञान का प्रमुख उद्देश्य होता है। क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं। गृह विज्ञान के क्षेत्र में आते हैं। पहला ऑप्शन है स्वास्थ्य विज्ञान, शरीर रचना व शरीर क्रिया विज्ञान, उपभोक्ता अर्थशास्त्र एवं गणित, समाजशास्त्र, दर्शन शास्त्र एवं मनोविज्ञान, उपरोक्त सभी विषय। तो दोस्तों यहाँ पे गृह विज्ञान का जो विषय क्षेत्र है काफ़ी लंबा है, तो इसमें ये सारे विषय सब्जेक्ट आ जाते हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी विषय। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, भोजन, वस्त्र और मकान संबंधी आवश्यकताएं कैसी आवश्यकता है? ऑप्शन है अनिवार्य, आरामदायक, विलासिता, उपरोक्त सभी। तो ये हम लोग बहुत बचपन से ही पढ़ते चले आ रहे हैं कि जो भोजन, वस्त्र और मकान संबंधी आवश्यकताएं हैं वो हमारी अनिवार्य आवश्यकताएं हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है, गृह प्रबंध का शाब्दिक अर्थ क्या है? ऑप्शन है घर की व्यवस्था, राज्य की व्यवस्था, समाज की व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। गृह मतलब क्या होता है? घर, और प्रबंधन होता है व्यवस्था करना, तो इसका शाब्दिक अर्थ हो गया घर की व्यवस्था करना। ऑप्शन नंबर हो गया तेईस, सॉरी क्वेश्चन नंबर तेईस देख लेते हैं। गृह प्रबंध की प्रक्रिया के कितने चरण हैं? ऑप्शन है आयोजन, दूसरा ऑप्शन है नियंत्रण, तीसरा ऑप्शन है मूल्यांकन और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उपरोक्त सभी। गृह प्रबंधन की प्रक्रिया के ये सभी चरण है, आयोजन होता है, नियंत्रण होता है, मूल्यांकन होता है।
क्वेश्चन नंबर चौबीस देख लेते हैं। गृह व्यवस्था एक व्यवहारिक विज्ञान है, परिभाषा किसकी है? ऑप्शन है कोटजिन, दूसरा ऑप्शन है राजमल पी देवदास, तीसरा ऑप्शन है टीवी एवं फ्रैंकलिन, तो और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कोटजिन। छोटी सी परिभाषा है, देख लीजिए क्या है। गृह व्यवस्था एक व्यवहारिक विज्ञान है। जहाँ व्यवहार दिख जाए आपको देख लीजिएगा, व्यवहार किसका है, कोटजिन का है। अगला क्वेश्चन है, ये हमारे वीडियो का लास्ट लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन है, प्रभावशाली व्यवस्था मूल्यों को समझने और मानवीय और भौतिक साधनों के उपयोग द्वारा लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायक होती है, यह कथन है। ऑप्शन है Rajpal P Devdas, Rajmal P Devdas, Goodyear एवं क्लोहर, कोटजिन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है option number B Goodyear एवं क्लोहर। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं आपके जो वीडियो बना रही हूँ, मैंने आपके जो बुक है उसको मैंने टॉपिक वाइज जो क्वेश्चन है उसको लिए हैं। एक एक टॉपिक करके मैं जैसे जैसे क्वेश्चन पच्चीस पच्चीस ऐड होते हैं, आगे आगे मैं क्वेश्चन बढ़ाते जा रही हूँ। तो इससे आपकी तैयारी जो है बहुत अच्छे से हो जाएगी। मैं हर जो जो भी आपका सिलेबस है मैं पूरा कवर करूँगी। जब तक आपके एग्ज़ाम होंगे तब तक शायद ये जो वीडियो दो दो दिन पे मैं डालती हूँ, हो सकता है तब तक पूरे हो जाए आपके कोर्स या सिलेबस जो भी है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share. Thanks for watching. Bye bye.